हेलो दोस्तों, एलपी की वैकेंसीज आ चुकी हैं और आपको पता है कि प्रीवियस ईयर के सवालों को सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों देखिए, मैं एएलपी के एक प्रीवियस ईयर का सवाल लाया हूं जो कि है, बोला गया है कि हमारे पास एक प्रिंसिपल था जो कि बारह सौ पचास रुपये का था, ओके, और ये हमारा अमाउंट में कन्वर्ट हुआ चार सालों में, कितना ये हो गया हमारा पंद्रह सौ पचास रुपये, ओके। अब ये चार सालों में कन्वर्ट हुआ है, ऑब्वियसली इसमें कुछ इंटरेस्ट लगे होंगे, तो कितना मुझे इंटरेस्ट मिला है इन चार सालों में? इन चार सालों में अगर मैं मुझे इंटरेस्ट मालूम करना है तो मैं क्या करूंगा, पंद्रह सौ पचास से बारह सौ पचास को माइनस करूंगा तो मुझे इंटरेस्ट पता चल गया है कि थ्री हंड्रेड, मतलब मुझे थ्री हंड्रेड इंटरेस्ट मिला है कितने सालों में? चार सालों में, ओके, फोर इयर्स में। तो अब मुझे देखना है कि मुझे हर साल मुझे कितना इंटरेस्ट मिला होगा। तो अगर मुझे हर साल का इंटरेस्ट निकालना है पर ईयर का, तो मैं क्या करूंगा, three hundred by four, okay, तो मुझे पता चल गया कि मुझे हर साल पचहत्तर रुपए का इंटरेस्ट मिला है, ठीक है। मैंने जो बारह सौ पचास रुपये रखे हुए थे उस बारह सौ पचास में मुझे हर साल पचहत्तर रुपये का इंटरेस्ट मिल रहा है। तो अब हम लोग देखते हैं कि हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हुआ, इसका मतलब तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो हमारा हो गया वो कुछ नहीं है, पचहत्तर रुपया करके हमें मिल रहा था हर साल में, कितने रुपए पे, बारह सौ पचास रुपए पे, ओके। और इसे अगर परसेंटेज में चाहिए तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दे। अब देखिए पच्चीस से काटिए, ट्वेंटी फाइव थ्री जा, और यहाँ पे हो गया फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, और एक जीरो ये जीरो कट गया। अब ये पाँच से ये कितना बार में जाएगा, दो बार में, ओके। तो मेरा जो आंसर निकल के आ रहा है वो है सिक्स परसेंट। सो दोस्तों अगर आपको बड़े वीडियोस अच्छे नहीं लग रहे तो मैं इसी तरीके के एक एक सवाल लेके आऊँगा शॉर्ट शॉर्ट वीडियो में, ओके। और अगर आपको अच्छा लगा है ये वीडियो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.